हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने चैनल Target Gurukul पर। एक मोस्ट कॉमन डाउट पर वीडियो लाए हैं आप सभी के लिए। जैसा आप सभी ने डिमांड किया था कि सर ABC ID क्या होती है, इसको कैसे क्रिएट करना है, उस पर हम वीडियो लाए, बहुत ही डिटेल में बताया और उस पर आप सभी ने बहुत सारा प्यार और सपोर्ट दिया। लेकिन उसी वीडियो में ऐसे कमेंट्स आए हैं एक कॉमन डाउट को लेकर के, जिस पर वीडियो बनाना बहुत ही ज़रूरी हो गया था। वो कॉमन डाउट है कि सर हमने ABC ID तो बना ली है जैसा आपने बताया था, लेकिन मुझे प्रॉब्लम हो रही है कि हम एक साथ दो कोर्सेज कर रहे हैं, वो भी दो अलग-अलग इंस्टीट्यूशन से, ठीक है, कोर्स नंबर वन और कोर्स नंबर टू, और ये दो अलग-अलग इंस्टीट्यूट से कर रहे हैं। तो बच्चों को डाउट है कि जो ABC ID है वो दोनों जगह इंस्टीट्यूट में यहाँ पर कंपलसरी है, तो हम इसी ABC ID को दोनों जगह लगा सकते हैं या फिर हम दोनों के लिए अलग-अलग ABC ID create कर सकते हैं, ठीक है। तो इस कॉमन डाउट पे चर्चा इस वीडियो में करेंगे। पहली बार विजिट करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। किसी भी प्रकार का डाउट हो आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। देखिए, आपको लग रहा है कि ये ABC ID हम दोनों जगह नहीं लगा सकते, क्योंकि वहां पर जब आप ABC ID बनाते हैं तो वहां पर ABC ID के लिए केवल एक इंस्टीट्यूट को सजेस्ट करने को बोलता है, सुझाव देता है कि आप केवल एक इंस्टीट्यूट यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपके सामने समस्या है कि अगर एक इंस्टीट्यूट के लिए पर्टिकुलर हम ABC ID बनाते हैं जो आपके दिमाग में चल रहा है, तो वो दूसरे में कैसे अप्लाई होगी? ऐसा बिल्कुल नहीं है। A D C, ABC ID बस आपसे डिमांड कर रहा है कि आप किस कोर्स से हैं। वो जानना चाहता है कि ऐसा तो नहीं कि आप केवल आईडी क्रिएट कर रहे हो, ना किसी भी संस्थान में नहीं पढ़ते हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप किसी संस्थान में पढ़ते हो, कुछ ना कुछ आइडेंटिटी यहाँ पर आपकी मान-, मांगता है। इसीलिए देखा होगा आइडेंटिटी वैल्यू, आइडेंटिटी नंबर, ये सारी चीज़ें बस आपकी पहचान करने के लिए कि आप एक स्टूडेंट हो अथवा नहीं हो, ठीक है। आईडी एक नंबर है, ABC ID एक नंबर है, जस्ट अ नंबर, ठीक है। जो आपके अकाउंट का नंबर होता है, बैंक, बैंक अकाउंट का, जिसमें आप पैसा रखते हो, उसी प्रकार से नंबर है। उसमें कुछ आपसे डिटेल्स मांगता है, जैसे आपका नाम, आपके माता का नाम, आपके पिता का नाम, ठीक है। तो ये सारी कंफ्यूजन नहीं लानी है। आईडी आपकी एक ही है, आप एक आईडी दोनों कोर्सेज में लगा सकते हैं। अगर आपको नहीं विश्वास होता है तो मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। अगर आपने इस आईडी को डिलीट करके दूसरी आईडी क्रिएट की, ठीक है, उसी आधार नंबर से, क्योंकि आपका आधार नंबर तो एक ही होगा, ठीक है, तो आपकी जो ABC ID यहाँ पर इस इंस्टीट्यूट के लिए थी, वही ABC ID आपकी इस इंस्टीट्यूट के लिए भी होगी। ABC ID आपकी चेंज नहीं होगी अगर आपका आधार नंबर यहाँ पर वही लगा है। सारी चीज़ें आधार से लिंक हैं, तो वो ABC ID जो आपने पहले इंस्टीट्यूट में लगाई है वही ABC ID आप यहाँ पर लगा सकते हैं। अगर आप दूसरी क्रिएट करेंगे तो भी वही ABC ID लिख कर आएगी, बस ABC ID को क्रिएट करने की जो तिथि है वो चेंज हो जाएगी, उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं। बस आपसे ABC ID एक यूनिक आईडी मांगता है, एक यूनिक आईडी होनी चाहिए, अलग अलग आईडी नहीं मांगता। यूनिक मतलब जो अलग हो, सबसे अलग हो, वो किसी के पास हो ही ना, तो वो चीज़ केवल एक होती है, ठीक है। तो यहाँ पर एक ही ABC ID आप उसे चाहे डिलीट करके बना ले दोबारा या कैसे बना ले, जो एक बार बन गई वही रहेगी, वही आप हर जगह लगा सकते हैं। बस ABC ID से मतलब है इंस्टीट्यूट कौन सा डाला, एडमिशन ईयर कौन सा डाला, कौन सा नहीं डाला, इनसे मतलब नहीं है। आपकी ABC ID create होनी चाहिए जो कि मस्ट कंपलसरी है। अगर एडमिशन ईयर को लेकर कंफ्यूजन में है तो मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं कि आप पासिंग ईयर डालिएगा, जिस ईयर आप पास हुए हैं, जिस ईयर आपकी आपने अपना एडमिशन लिया है, जिस कोर्स में एडमिशन लिया है उसका, ठीक है, अपना जो भी फीस रिसिप्ट है उसको चेक करके। तो I hope कि आपका डाउट क्लियर हुआ होगा। ये कोई ABC ID कोई हवा नहीं है कि हर चीज़ आपसे गलत हो रही, मिस्टेक हो रही। ABC ID आपकी यूनिक होनी चाहिए। यूनिक होने का मतलब है कि आपकी एक ऐसी आईडी होनी चाहिए जो किसी के पास हो ही ना। आप ABC ID को डिलीट करेंगे, फिर से बनाएंगे, आधार नंबर वही लगाए तो ABC ID भी वही सेम होगी। ABC ID से मतलब है, ध्यान रखिएगा, ABC ID से मतलब है आपका अकाउंट नंबर की तरह काम करेगा, सारा डेटा एकेडमिक यहीं पे क्लियर आपका होगा, तभी इसको मल्टीपल यहाँ पर एंट्री और मल्टीपल एग्जिस्ट के नाम से भी जाना जाता है। आप कितनी बार जा कर के कहीं पर एडमिशन ले सकते हैं और कहीं से स्विच कर सकते हैं। ये आईडी होनी चाहिए। आईडी से मतलब है कंफ्यूजन में नहीं रहना है, बिल्कुल नहीं रहना। कोई और डाउट हो कमेंट करके पूछेगा। लेकिन अगर आपने ABC ID कैसे क्रिएट करनी है, अगर आपको ये नहीं पता है तो हमारी जो ये वीडियो है आप ज़रूर देखिएगा। इसमें बहुत ही डिटेल में आप सभी को बताया गया है, क्लियरली बताया गया है कि क्या कैसे प्रोसेस होगा, बहुत ही डिटेल में। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर दीजिएगा, पहली बार विजिट करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। किसी भी यूनिवर्सिटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं एंट्रेंस एग्जाम की, तो आपके लिए Target Gurukul यहाँ पर बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। सेमेस्टर एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, Target Gurukul Mobile App को डाउनलोड कीजिएगा, अपनी सेमेस्टर एग्जाम की प्रिपरेशन हम लोगों के साथ बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपकी डिमांड पर, जैसे आप डिमांड करेंगे, ठीक है। शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.